चालीस हज़ार की spelling क्या होती है और चालीस हज़ार रुपये को Cheque पर लिखने का सही तरीका क्या है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। कोई भी Cheque आप बनाते हैं तो सबसे ऊपर आप इस तरीके से account payee लिख सकते हैं, कोने पर जैसे हमने लिखा है, या सिर्फ आप दो लाइनें भी लगा देंगे तो उससे भी हो जाएगा। और नीचे आप उस व्यक्ति का नाम लिख देंगे जहां पर हमने एबीसी नेम लिखा है, जिस व्यक्ति को आप Cheque देना चाहते हैं। उसके नीचे आप 40000 Rupees only लिख सकते हैं, यानी कि चालीस हज़ार को English में हम 40000 रुपीज़ कहते हैं। तो इसकी spelling होती है F O R T Y forty, T H O U S A N D thousand, R U P W S rupees, O N L Y only. और उसके नीचे आपको चालीस हज़ार रुपये मात्र लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप हिंदी या English में से किसी एक भाषा का ही इस्तेमाल करें। और राइट हैंड की तरफ जो बॉक्स बना हुआ रहता है उसमें आप इस तरीके से अंकों में चालीस हज़ार लिख देंगे, जैसे हमने आपकी स्क्रीन पर लिख कर आपको दिखाया है। इसमें चार के बाद चार ज़ीरो होंगे। ऐसे ही और वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।